मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 12 फरवरी 2021 का दिन मेष राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले समय में आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी को, उस समस्या को आपको खत्म करना होगा, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण खराब होगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, कहीं फंसा हुआ था, तो आने वाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का साथ आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय से पहले बीमार थे, जिनका स्वास्थ्य साथ नहीं दे रहा था, तो आने वाले समय में अपने स्वास्थ्य के मामलों में आपको सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने स्वास्थ्य के मामलों में यदि आप कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए एक मंत्र है, उस मंत्र का जप आपको करना चाहिए।
वो मंत्र है ओम बुंग बुद्धाय नमः। ओम बुंग बुद्धाय नमः। इस मंत्र का जप यदि आप करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है पाँच यानी कि फाइव। आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। तो यही था आपके आने वाले समय का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। धन्यवाद।